हाई फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब मेरा नाम है मुशाहिद और टेक्निकल ऊशन में आपका फिर से बहुत-बहुत स्वागत है आज इस वीडियो में हम कंपैरिजन करेंगे ब्रांडिड हम डिजिटल टीडियस मेटर और लोकल जैनरिक टीडियस मेटर का जिससे आपको दोनों शेर भी जरूर करें तो फ्रेंड्स अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो फ्रेंड्स यह मैंने अमेजन से पर्चेस किये हैं यह दो मीटर है टीडियस मीटर इसमें एक ब्रांडिड है और एक नॉन ब्रांडिड है तो फ्रेंड्स देखते हैं आप इसको अन्बॉक्स क और इसके फीचर्स के बारे में आपको बताएंगे अन्बोक्स करने के बाद पहले हम इसको अन्बोक्स कर लेते हैं तो फेंड्स के उच इस तरह से यह मेटर है यह नॉन ब्रंडिड है है इसमें MRP 499 का MRP दिया वह है और यह टन्डेल से हमें सेंड किया गया है यह सेलर है इसको अभी हम साइड में लग देते हैं और इसको बताते हैं या हमने कितने में परचेस किया है यह देख सकते हैं हमने यह 238 रुपीज में हमने ये पर्चेस किया है अमेजन से ठीक है इसको हम साइड बर रख देते हैं अब ये सिर्फ ऐसे ही बॉक्स में ये आया है अब हम ये दूसरा वाला ओपन करेंगे बॉक्स बॉक्स ओपन करते हैं इसका बिल मिल जाता है याँ पर अब है ये देखिए ये वाला हमने पर्चेस किया है नाइन हंडडर्ड कि ट्वटिनग रुपीज औलि नो सो उनप्तिस रुपे का हमने ये वाई किया है अमेजन से आप किके इसको भी हम साइड में रख देते हैं और इसमें मीटर निकाल लेते हैं पहले हम यह दिखे यह वाला मीटर है यह हम डिजिटल ब्रांड का मीटर है जिसकी एक्वरेसी अच्छी होती है और यह टॉप ब्रांड में आता है और यह हमने तो बताई चुका हूं मैं कितने में मैंने पर्चेस किया है यहां पे इसका कस्टुमर के नंबर और विए इंडिया यह लिखा गया है और यहां पर यह इस तरह के बॉक्स में यह भी आ जाता है कुछ इस तरह से दोनों बॉक्स में आ जाते हैं इसके फीचर बताने से पहले मैं आपको बताना चाहूँँगा TDS क्या होता है TDS की फुल फॉर्म होती है टोटल डिजॉल्व सॉलिट व उतनी ही ज्यादा water में impurities minerals होते हैं और जितना कम tedious होता है उतना ही water pure होता है इसमें की जितना tedious कम होगा उसमें उतनी minerals कम हो जाएंगे और उसकी impurities वगेरा वे बिल्कुल clear water हो जाता है pure water हो जाता है अब आपको one by one इसके future दो और function बताएंगे फिर हम water भी इसमें टेस्ट करेंगे तो पहले हम ले लेते हैं यह नौन ब्रांडीड वाला चलो मैं ऐसे करता हूं यह ब्रांडीड वाला ही पहले उपन कर लेता हूं और यहां पर एक मिल जाती है यूजर मैनुल आप वीडियो को पूरा देखें आपको यूजर मैनल की कोई जरूत नहीं है पढ़ने की इसको भी हम साइड में रख देते हैं और एक हमें यहां पर ब्राउचर मिल जाता है जिसमें की जो एच आम डिजिटल के जिदने भी प्रोड़क्ट आते हैं वो इसमें यहां पे मैंशन की गए हैं यहीं है पियज pH meter वगेरा EC meter वगेरा और यह सारे EC meter, pH meter, TDS meter वगेरा यहापे और डिस्पले वगेरा भी इसके आती है वो सारे यह product इसमें mention के गए है आप इनको भी देख सकते हैं अगर आपको लेना है अगर आप इसने buy करना चाहते हैं इनका भी मैं वीडियो के description में लिंक दे दिया है आप आप से इसे purchase कर सकते हैं इन दोनों को ठीक है इसमें यह मिल जाता है ठीक है इसको देख लेते हम इसके functions क्या क्या होते हैं तो इसमें first में आप दिया गया है यह power का button दिया गया है और एक mode button दिया गया है hold का button दिया गया है इसमें सिर्फ तीन ही button यहाँ पर दिये गये है power का function क्या होता है इसमें एक बार हम प्रेस करेंगे तो देखे यह power on हो जाता है यह आप देख रहे होंगे यह power on हो गया ठीक है mode से change करने के लिए यहाँ पर हम mode को प्रेस करेंगे तो इसमें सिर्फ यह दो ही function है TDS और temperature सिर्फ दो ही हम function use कर सकते है इसमें यह सिर्फ दो function के लिए बना है और इसमें हम mode को change करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं यह आपको दिख रहा होगा यह देखिए यह Fahrenheit में हो जाता है temperature सिर्फ mode का function सिर्फ यह है इसमें यह देखिए अभी degree Celsius में हो गया है यह आप देख सकते हैं यह degree Celsius में हो गया है एक बार और प्रेस करेंगे देखिए अभी यह Fahrenheit में हो जाएगा ठीक है और यह hold का बटन है इसे हम hold करते हैं जैसे कि आप कोई रीडिंग ले रहे हैं वाटर के लोटीडियस नाप रहे हैं तो हम इसको hold करेंगे तो इसमें यह reading जो है वो hold हो जाती है इस तरह से यह काम आता है तो फैंस इसको भी हम साइड में रख देते हैं और इसमें देखते हैं यहां पर देखें पीछे की साइड यहां पर बताए गया है और इसमें जो बैटरी है वो ऊपर की साइड लगती है यहां पर यहां से हम इसे ऐसे निकालेंगे देखें मैं आपको निकाल के दिखाता ह किस तरह से निकालना है इसको इस तरह से पुछ करना है देखिए उपर की तरफ और यहां पर यह कोईन टाइप की बैटरी यहां पर लगी है थ्री वोल्ट की यह इस तरह से लगती है यहां पर ठीक है इसको हम ऐसे ही लगा दिंगे अभी अधि देखिए लग गया इसको पाऊर ऑन औरको कर सकते हैं इस तरह से ठीक है अब इसको हम रख देते हैं साइड में और अब आ ठीक है अब इसको हम रख देते हैं इसर में को साइड में और TDS मेटर के बारे में हम आपको बताते हैं तो फैन्स यह जेनरिक मेटर है उसमें हम इसको यहाँ पे देखे एक power का बटन दिया गया है और एक shift का है और एक hold का button है तो power का button वही है एक बार press करेंगे तो on हो जाएगा दूसरे बार press करेंगे तो यह off हो जाता है और shift का button जो है वो काम करने के feature काम करता है आप इसे देखी यह जो है यह TDS और EC यह दो feature है इसके अंदर एक TDS major करने के काम आएगा और दूसरा EC electrical conductivity के major करने के काम में आता है यानि कि आप इससे TDS और electrical conductivity major कर सकते हैं तो जैसी कि एक बार हम प्रेस करेंगे shift को तो देखें यह जीरो जीरो आ गया है यहाँ पर यह EC mode में है देखें हाँ पर EC लिखावा आ रहा है electrical conductivity आप इसमें major कर सकते हैं और नीचे यहाँ पर आ रहा है यह 31.7 degree Celsius फिर एक बार हम प्रेस करेंगे इसे देखें अब यहाँ पर यह फारन हाइट में आ गया temperature और यहाँ पर PPM शो करने लगा है यानि कि आप इसे TDS major कर सकते हैं फिर एक बार हम प्रेस करेंगे तो यहाँ पर देखें EC आ गया है electrical conductivity और यहाँ पर फारन हाइट में आपर temperature शो करने लगा है तो इसमें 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 तीन फंक्शन है TDS EC and temperature इसमें तीन फंक्शन मिल जाते हैं और इस वाले में मि tillvos इसमें इसमें सि juste 2 फंक्शन मिलते हैं हमें भी है एंक फ्स laugh कर देते हैं इसमें बैटर्य कहा से डिए वहाँ पर हम आपको बताते हैं इसके बी ऑपर की साइड़ यहां पे बैटरी इंसट होती है इस था से तरह से एसमें यहां पर एंशलड होती है इस तरह से आप यहां पे बैटरी लगा सकते हैं इसमें और इसी तरह से एक हमने यह लिया है यहां पर tap water यहां पर हमने लिख भी दिया है देहरे tap water लिया है हमने यह अब लिया है only Ruby लिए ओर हमने यह पहुंद लिए हैng our water टैप वातर है तेखले हम करते हैं ये वाले से चैक चैक और इसे में रिडिन क्या शो करता है वो हम आपको बताते हैं ह। मैंác इसारी में की बहना हुँ बाता है स्कूल जो नहीं कि आपको यह से लुट इसमेश करने के लिए होथे हैं और यह तीसरा वाला यहां पर यह temperature measure करता है, यह आप देख रहे होंगे, आपको दिख रहा होगा, यह यहां पर यह देख सकते हैं, यह TDS measure करते हैं, और यह वाला temperature गया है, यह ने यहां पर ले लिए है tap water, यह आप देख सकते हैं, यहां पर लेवल भी लगा लिया यह tap water का, और यहां पर हमे यह यहां लिया यह ro water, इसमें हम TDS check करेंगे दोनों से, तो friends हम अभी original वाले से हम HM Digital से check करेंगे, यह original meter है, तो हम इससे check करेंगे TDS tap water का कितना शोगरता ह है पहले हम यहां से पावर अन कर देते हैं इस तरह से यह देखित यहां पर पावर न हो गया यहां पे जीरोजीरो अ गया गई है और कि 1053 वांपर नशाय चिन्य पाइंट 19 इसको को हो गया है थोटी देर यहां पर ढाणें रखेंगे ताकर रिडंग कर देबलो जाहें आप यहां पर अनुआमयम वाटर हें यह दुदीखेंगे की भ। सिफल हो जाए तो बीच यहां पर यह पर यह रिडिंग सटेबल हो चीवह हो गया कि रैंक ए अब इसको होल्ड कर देता हूं यहां पर ठीक है यह नॉर्मल टैप वाटर है यहां पर देखे रीडिंग इसकी 970 रीडिंग शो हो रही है दो फेंट्स यह इसकी 970 सिख से औरीजनल वाले चैश्स में शो कर रहा है अब हम ले लेते हैं यह वालल मीटर है जो की एक स्लिष और नॉन वरून अतिम बotherap घुर है हिसको हम देखते हैं यह नाइन सेवन्टी में शू कर रा है और इस्टेबल हो गई है यह पर हम इसको होल्ड कर देते हैं इसको होल्ड कर दिया है यह 970 यह वाला मीटर शू कर रहा है और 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 ओरिजिनल वाले मीटर में कितनी आ रही थी 976 तोनों की सेम ही है six point का इसमें difference आ रहा है बस ठीक है अब हम इन दोनों को reset कर देते हैं on off करके इसको on करेंगे इसको भी off करके on करेंगे तो यह zero पर आ जाएगा अब हम इसको आरो water पर test करेंगे को आरो वाटर का किसमे कितना शो करता है यह दिखें यह हमने आपड और कर दिया है इस टेपल लू ने में थोड़ा सा time रहता है थोड़ा हम से प्सिर वहने दीते हैं यह यह यहां पर स्टेपल हो गया है इसको कर देते देंग बहुत को यह तरप ड़ तरप की जो रीडिंग है इसमें शुभ कर रही है 170 झाल पर यो 170 आपको दिख रहा हो यहां पर per camera टॐकस Нपी रही है और यहां प्रका देन की fright तिख रही है कि इसके डिस्प्ली की क्वालिटी ज्यादा इतने ऐची नहीं है यह देख सकते हैं 170 इसमें रिडिंग शो हो रही है ठीक है अब हम दूसरा वाले लेते हैं नॉन ब्रंडड इसमें हम देखते हैं आरो वाटर का कितना टीडिया शो करता है यह देखिए 186 इसमें रिडिंग आ रही है तो फिर इसको होड कर लेता हूं में यह देखिए इसमें 170 आ रही हैं इसमें 186 इसमें 16 पॉइंट का डिफ्रेंस आ रहा है इसमें और हमने टब वाटर जो मेजर गया था उसमें 6 पॉइंट का डिफ्रेंस आ रहा था तो फैंस यह रेपूरिट कंपनी है है हम डिजिटल जो की टॉप ब्रांड में आती है ज्यादा तर इसमें कमर्शल यूज में हम डिजिटल का ही यूज किया जाता है तो फैंस आप जमें रिकमेंड यही करूंगा कि आप औरिजनली रहें अग यह अधर वाइस यह बाद में और श्रीट यह अधर करें इसमें एक फीचर और दिया गया है इल्लक्ट कंडर करें को यहां पर आजाता है इसenda करें हम और जो your न कांडेक्टिविटी बताएगा यहां पर और चैयल अंटी बीटी जो है जो मेंजर की जाती हैं सीजीएट पर सेंटिमर में मेंजर की जात सेंटिमेंटर में सेंटिमीटर में सेंटिमेंटर में इसकी रीडिंग केल्कुलिट की जाती है और जो दो डवलु हो कि एकौर्डिंग रीडिंग जो है 400 से नीचे वनी चाहिए तो अभि सनी आ चाहिए तो फिम्हार पर देखते हैं इसमें कितनी टेप वॉटर में कितनी शो करता है चो या देखिने अरी या थे उन निस्सो चॉपतर यानिकि वन थाउजननिद नाइन हेंडड़ स्वेंटी फूर इसकी इसी की रीडिंग आ रही है तो ऐसे में दूसरे में हम देखते हैं यह देख सकते हैं दूसरे में 382 आ रही है पहले में इसको जफाब कर देता हूं हो सकता जाए यह देखें 360 में रीडिंग आ रही है इसी की आरो वाटर में तो हम इसे यह सुटबल है फो ड्रिंकिंग के लिए हम इसे पीएने के लिए यूस कर सकते है जब वहें हमारी बॉड़ी जो है 500 TDS तक के वाटर को तो आपको 350 TDS से नीचे का water आप consume कर सकते हो तो से नीचे TDS का water consume ना करें यह जादा ही प्यूर हो जाता है इसमें essential mineral होते हैं वो सब निकल जाते हैं और वो हमारी body के लिए भी सही नहीं है मतलब यह है कि जादा TDS भी हमारी health के लिए अच्छा नहीं है और कम TDS भी हमारी health के लिए अच्छा नहीं है तो fans यह थे कुछ इसके हमने आपको यह TDS मेटर के बारे में कुछ information दी आपको हमारी video कैसी लगी है वह आप हमें जरूर भी जरूर बताएं और like जरूर करें हमारी वीडियो को फैंस हम एक चीज और में हमारे पास एक मीटर थे यह वाला यह हम पहले यूज़ कर रहे थे इसके मुझे डाउट हो रहा था और इसके सारी यह सब वड्डी वड्डिया इसके सब तूट चुकी है यह डैमेज हो चुका है पूरा और हमने इसे बेंडेज करके से चलने राहत बनाया है तो फ्रेंट सको हम इसको भी कर ल करते हैं इसमें कितना ऑन करने के लिए यहां पर यह ऑन बटन है इसमें टैंपरीचर बटन है और हो होल्ड गटन है तो देख्यां कितनी रेडिंग आ रहे है और यह ए देख सकते हैं इसमें 442 इसमें रेडिंग आ रही है मुझे इस पर डाउट था ये काफी मैं दस आय थी मुझे 10-12 साल से मैं ये यूज़ कर रहा हूं और मुझे अचानक सी अभी कुछ दिन पहले ही मुझे इस पर डाउट हुआ और तो मैंने ये टीडियस मेंडर ऑडर किये तो ये भी जै नंए वाले परचेस किये है तो फिए behaves मे देखते हैं और युद्य देखते हैं पार मुटर का कितना शिए तो ये पोवच में Chao घ्र法 डि में टार जू कर रहा है तो इसमें देखते हैं आरो वाटर का कित शॐकरेगा तो इसको मॉफ कर देते हैं ये अब देखिए आरॉ उ बार्व वाटर लोगा इसमें हम कर देते हैं इसको होल्ट इसमें 128 शो कर रहा है। इसमें 128 ट्बीज आरा है और ये और इसमें 160 के अब अब था। यानि कि इतना डिफ्रेंस में आ रहा था तो इस वज़ा से कि मेरा मैंने इसको चेंज किया है और मैं यह यूज करने वाला नहीं हूँ अब मैं इसे इसको एक दूँगा मैं तो यह मेरे किसी नहीं रहा आपको हमारी वीडियो कैसी लगी हमारे कमेंट करके जरूर बताएं औ और हमारी चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करना ना बूले मिलते हैं नेक्स वीडियो में नेक्स टॉपिक के जाद तब तक के लिए भाई थैंक्स वर वाचिंग है वाचिंग है अगुड देग अ आपको हमारी वाचिंग है अग्सम्मारी फिर वाचिंग है और हमारी शाब कर दोस्क पादके लिएम में नेक्स मारे करते हैं और हमारी वाचिंग है